दोस्तों नमस्कार जाँच एजेंसियों के कथिद दुरुपयों को लेकर शिवसेना सांसा संजराउत ने दोस्तों केंद्र की मोधी सरकार को घिरने की कोशिस की है उन्होंने कहा है कि महरास्ट्र में राजनेतिक प्रतिदुंदियों को खत्म करने के लिए अप कॉंट्रेक्ट किलिंक की जगह सरकारी हत्याओं ने ले ली है और इसकी सुपारी दरसल जाच एजेंसियों को दी जा रही है संजराउत ने कहा है कि केंद्र सरकार ने शिवसेना के नित्रत वाली महाविकासगारी सरकार यानि की M.V.A. सरकार में कुछ मंत्रियों को परिशान करने के लिए उनके पीछे इनफोर्समेंट, डिरेक्टोरेट और इंकम टेक्स डिपार्टमेंट को लगा दिया है इन मेंसे एक C.B.I. जाच तो जरूरी है उन्होंने का कि ऐसा लग रहा है कि जाच एजेंसी केंद्र सरकार के कॉंट्रेक्ट किलर के रूप में काम कर रही है संजराउत ने सापताहिक कॉलम रोक टोक में लिखा है कि क्या महरास्ट में रेड करने के लिए कोई कानून है की नहीं केंद्रिय जाच एजेंसियों के माध्यम से किये जा रहे है रिकॉर्ड तोड छापे को देखते हुए ये सवाल हर किसी के दिमाग में आता है ऐसा कहना है संजराउत का संजराउत ने कहा है कि पहले दिल्ली के शासक जूट बोलते थे लेकिन अब बिना किसी पूझी निवेश के लगातार छापे मारी एक नया वेवसाय बन चुका है यानि कि एजेंसियों की कारवाई इन लोगों को कॉंट्रेक्ट दिखाई दे रही है उन्होंने कहा कि राजनेतिक विरोधियों को हटाने के लिए लोगों के पैसों और सरकारी मशीनदी का दुरुपयोग किया रहा है अतीत में मुंबई में जब अंडर वर्ल्ड सक्रिय था तब कॉंट्रेक्ट किलिंग चलता था गिरोध वरोधियों को मारने के लिए कॉंट्रेक्ट पर गुंडे लगाई जाते थे लेकिन अब इसे सरकारी हत्त्याओं में बदल दिया गया यानि कि दोस्तों आप लोग समझ सकते हैं कि अंडर वर्ल्ड के कारनामों का कनेक्शन संजराउट जाच एजेंसियों से कर रहे हैं केंद्रिय जाच एजेंसिय दिल्ली में सत्ता में रहने वाली पार्टी के लिए कॉंट्रेक्ट किलर के रूप में काम कर रही है ऐसा कहना है राउट का राउट ने काया कि इन एजेंसियों के माध्यम से आवंचित राजनेतिक प्रतिदंदियों को खत्म करना एक नई नीती बन गई है राश्टवादी कॉंग्रेस पार्टी यानि के निता और राज्जी के मंत्री नवाब मलिक के दामाद समीर खान की नार्कोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो यानि की ंसीबी दवारा गरफतारी का जिकर करते हुए संजराशने काकी खान को ड्रग रैकेट में चामल हौने के बहान गरफतार किया गया था आठ महीने के लिए जेल में डाल दिया गया था संजराशने दोस्तों अपने लेकtem कआया क्यों अगया रबल्ट सिंग के ठेकानों का पता लगाने के बजाए महारास्ट के पूर्व ग्रही मंतिर अनिल देशमुक के घरों पर छापा मार रही है जिन्होंने देशमुक पर भरस्टा चार का अरूप लगाए था तो दोस्तों आप लोग समझ सकते हैं कि संजराउत किस तरीके की भाशा का इस तरीके के स्टेटमेंट दे रहे हैं जो अंडर वर्ल्ड किया करता था जैसे कि वो जो है नेताओं को गुंडों को दरसल कॉंट्रेक्ट देकर उनको मरवा दिया करते थे आज वही इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी करती हुई दिखाई दे रही है ऐसा कहना है संजराउत क और अनिल देशमुक के उपर छापे मारी को लेकर खास करके महरास्ट के नेता दोस्तों बहुत ही जादा परेशान दिखाई देते हैं और वही संजराउत का एक बार फिर से दर्द निकल कर सामने आ चुका है कि परमबीर सिंग तो फरार हो गए हैं परमबीर सिंग पर कोई की बड़े फैं थे उनकी कारशली के तो आज जब परमबीर सिंग के उपर आरोप लगें कि वो रूस चोड़कर भाग गए हैं तो इसके लिए कौन जिम्मेदार है क्या महरास्टर की सरकार जिम्मेदार नहीं है उन्होंने तो लोकाउट नोटिस तक जारी कर दिया था फि फिर छापा ना मारा जाए तो क्या हाथ पर हाथ रखकर इन्वेस्टिगेटिव एजेंसिया बैठी रहें कि देश मों कब आएंगे सरेंडर करेंगे और हम पूछताच करेंगे तो कोल में लाकर दोस्तों जाच एजेंसियों को लेकर के पूरे पिछले हफते से लगभाग जो अगाली सरकार के नेता हैं जो मंत्रियें वो बहुत ही जादा क्रामक दिखाई दे रहे हैं और उन्हें जाच एजेंसियां अब जो है अंडर वर्ल्ड की तरह दरसल खटकने लगी हैं और उनका कहना है कि जैसे अंडर वर्ल्ड काम करता था वैसे अब मोदी सरकार ने जो है कॉंट्रेक्ट किलिंग का दरसल काम इन्वेस्टिगेटिव एजेंसियों को दे दिया है इस पर बीजेपी के नेता ने संजराउत को जम कर धोया है लतारा है उन्होंने कहा है कि इस तरीके के जो बहुत ही जादा गंभीर और घटिया नीच आरूप लगाई जा रहे हैं इन्वेस्टिगेटिव एजेंसियों के उपर जो कि हर वक्त देश की सुरक्षा के लिए ततपर रहती है यह बहुत ही जादा निंदनीय और दुखद है तो दोस्तों जो भी आपका पॉइंट ओव व्यू है संजाराउत की तरप से जो यह बात बोली गई जो ओछी बा आइकन को भी प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई नए वीडियो ले करा हूँ तो सबसे पहले नोडिफिकेशन आपको मिले